दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आप सबका हमारे चैनल Dabbler Cinema में स्वागत है। कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। आइए जानते हैं आज के वीडियो के बारे में। शाहरुख खान स्टारर डोंकी का पहला रिव्यू आ चुका है। दो दिन पहले देश में डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए डोंकी की स्क्रीनिंग रखी गई थी। डोंकी देखने वालों ने इसे masterpiece फिल्म बताया। शाहरुख खान इस साल Pathaan और Jawan के रूप में दो ब्लॉकबस्टर फिल्में दे चुके हैं और अब वो तीसरी ब्लॉकबस्टर के लिए तैयार हैं। शाहरुख की Rajkumarhirani के निर्देशन में बनी डोंकी 21 दिसंबर को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। डोंकी का पहला रिव्यू आ चुका है और फिल्म की जोरदार तारीफ हो रही है। शाहरुख खान ने एक बार फिर दिल जीत लिया है। dunki की रिलीज में भले ही अभी एक हफ्ते का वक्त है, पर Movie Hub नाम के न्यूज पोर्टल ने फिल्म का First Review रिलीज किया है। मालूम हो कि डोंकी चार ऐसे दोस्तों की कहानी है जो लंदन जाने का सपना देखते हैं। इसके लिए वह डोंकी का रास्ता अपनाते हैं। फिल्म फेक पासपोर्ट और वीजा लेकर अवैध तरीके से डोंकी फ्लाइट्स लेकर विदेश में घुसने की कहानी है। जिन लोगों ने अभी तक डोंकी देखी है वो इसकी तारीफ किए बिना नहीं रह पा रहे हैं। Movie Hub ने फिल्म का First Review देते हुए इसे पाँच स्टार दिए हैं और एक्स पर लिखा है, डोंकी Rajkumarhirani की masterpiece है जिसमें कहानी कमाल के तरीके से बताई गई है। जिस तरह से Rajkumarhirani ने ये फिल्म बनाई है वैसा भारतीय सिनेमा ने पहले कभी नहीं देखा। शाहरुख खान ने इस फिल्म में अपनी सर्वश्रेष्ठ परफॉर्मेंस देने के लिए एक एक्टर के रूप में खुद को मात दे दी है। रिव्यू में आगे लिखा है, फिल्म का फर्स्ट हाफ डोंकी के लंदन तक के सफर के बारे में है। यह आपको किरदारों और कहानी के साथ साथ कॉमेडी, रोमांस, प्यार और दोस्ती से गहराई से जोड़ती है। दूसरा हाफ मेन मूवी है जहां यह आपको बुरी तरह रुला देगी। ये चीज़ फिल्म के प्रमोशनल वीडियो में कहीं नहीं बताई गई है। ये फिल्म भारतीय सिनेमा में ऐतिहासिक रहेगी। आपको ये जानकारी कैसी लगी कृपया कमेंट करके हमें बताएं और अपना सुझाव भी दें ताकि हम आपके सुझाव पर काम कर सकें। और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।